सफलता किसे कहते हैं? जी हाँ, सही सुना आपने दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ सफलता किसे कहते हैं। जब भी हमारी ज़िंदगी में जितनी बड़ी कठिनाई आए, जितनी बड़ी मुश्किलें आए, समझो हम सफल हो रहे हैं। इसका उदाहरण मैं आपको एक कहानी से बताता हूँ। आपके घर पे दो लोग हैं, दो बच्चे हैं, दो जवान हैं, कुछ भी आप हो सकते हो। किसी एक बच्चे की उम्र दस साल है और एक दूसरे बच्चे की उम्र पंद्रह साल या बीस साल है। अभी आप सोचिए, आपके पास में दो बैग हैं, एक का वजन है कुछ दस के जी, दूसरे का वजन है कुछ बीस के जी, या कोई भी सामान है, तो आप क्या करेंगे? छोटे बच्चे को ज़्यादा सामान देंगे कि कम सामान देंगे, और बड़े बच्चे को कम देंगे कि ज़्यादा देंगे? इसका एकदम साधारण सा जवाब है, इजी है। छोटे बच्चों को हम सामान कम देंगे और बड़े बच्चे को सामान हम ज़्यादा देंगे उठाने के लिए। क्यों? क्योंकि हम उनकी क्षमता जानते हैं। छोटा बच्चा है, उसकी क्षमता कम है सामान उठाने की, तो वो कम सामान हम उसको देंगे, और जो बड़ा बच्चा है उसकी क्षमता ज़्यादा होगी तो उसको हम ज़्यादा सामान देंगे। तो उसी तरीके से ईश्वर हमारे साथ वैसे ही करता है। ईश्वर जानता है कि हमारी क्षमता क्या है, वो उस हिसाब से हमें वैसी कठिनाई देता है। तो अगर हमारे पास में बड़ी कठिनाई आती है तो हमें उस समय घबराना नहीं है। हमें ये सोचना है कि हमारे अंदर इतनी क्षमता है, ये कैपेबिलिटी है कि उस मुश्किल का हम कैसे हल सोच सके, और उस मुश्किल के बाद सोचने के बाद में हम ज़िंदगी में एक ऊंचाई और आते हैं और सफलता हमारे कदम चूमती है। तो यही रहस्य है सफलता का। जितनी बड़ी मुश्किल, जितनी बड़ी कठिनाई हमारी ज़िंदगी में आ रही है, मतलब वो सफलता का द्वार हमारी ज़िंदगी में ला रही है। तो इस कहानी से ये आपको मैं मैसेज देता हूँ कि ज़िंदगी में जितनी भी जब बड़ी समस्या आती है उससे घबराना नहीं है, शांति से सोचना है और उस समस्या का हल में फाइंड करना है। जिस तरीके से बिना चाबी का कोई ताला नहीं होता है, उसी तरीके से बिना सॉल्यूशन की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। हमें खाली उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड करना है और सफलता हमारे कदमों में है। धन्यवाद।